एक हिंदुस्तानी आए हैं, इनको मैं ऐड कर ले रहा हूँ। हाँ जी, एक हिंदुस्तानी, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
जी सर, अ, मैं तो सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि आपकी नज़र में बुद्धिस्ट कंट्री कौन सी है? किस कंट्री को आप पूर्णतः बुद्धिस्ट मानते हैं?
देखिए, ये हम लोग का कोई मुद्दा ही नहीं है कि कौन सा देश बुद्धिस्ट है, कौन सा देश बुद्धिस्ट नहीं है। ये हम लोग का कोई मुद्दा ही नहीं है। हमारा जो मेन काम है वो ये है कि भारत का जो एक्चुअल हिस्ट्री क्या है और सामने क्या तस्वीर दिखाई जा रही है, जबकि हमारा क्या एक्चुअल हिस्ट्री है, हमारा काम इस पे है।
हम्म।
अब कोई बुद्धिस्ट है कि नहीं है, इससे हमको क्या मतलब है? बाहर विदेश में कौन सा देश है कि नहीं है, उससे हमारे देश पर क्या फर्क पड़ता है? हमारे बहुजन लोगों पे क्या फर्क पड़ रहा है उससे, कोई है कि नहीं है तो।
नहीं, फर्क फर्क बिल्कुल नहीं पड़ता, बिल्कुल आपकी बात सही है।
तो इसीलिए हम जो है, हाँ, तो इससे हम लोगों का कोई ये मतलब ही नहीं है कि हम चलें, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
तो अ, मैं मैं अभी बस आपका सुन रहा था चैनल, मैंने मेरे को ज़्यादा पता नहीं है आपके चैनल के बारे में, क्योंकि आजकल अ, जैसे अ, खेत में कुकुर मुत्ते उग जाते हैं, इस तरीके से बहुत सारे चैनल्स आ गए हैं। कोई हिंदुइज्म को डिफेंड कर रहा है, कोई इस्लाम को डिफेंड कर रहा है, कोई एथिस्ट चैनल खुल गया, सब एक दूसरे पे वो वो जो होते हैं ना कटाक्ष प्रहार।
अच्छा, आप कुकरमत्तू की सीरीज में से किस में से आते हैं? नास्तिक में आते हैं, आस्तिक में आते हैं, या उसमें आते हैं, बीच में आते हैं, दोनों में रहते हैं, जहां मौका देखे उसमें घुस जाते हैं, किस में जाते हैं आप?
हाँ जी। नहीं नहीं, अ, मुझ मैं तो मैं तो मैं तो एक हिंदुस्तानी हूँ, मेरे लिए तो सभी धर्म।
आप हिंदुस्तानी हैं? क्या बोला आपने?
जी, हिंदुस्तानी।
क्या हिंदुस्तान?
मेरा आपने नाम नहीं पढ़ा?
हमने तो ये नाम पहली बार सुना है, बड़ा खतरनाक नाम है आपका, हिंदुस्तानी है।
जी जी। च-
कौन से देश में रहते हैं आप?
आपको नहीं पता हिंदुस्तान कौन सा देश है?
हिंदुस्तान नाम का तो हमको आज तक कहीं कोई मैप नहीं मिला हमको हिंदुस्तान नाम का, ना कोई देश है। पाकिस्तान नाम का है, उज्बेकिस्तान नाम का है, अफगानिस्तान नाम का है, तान वाले मुस्लिम।
हाँ हाँ।
आप मुस्लिम है क्या?
नहीं, मैं मुस्लिम नहीं हूँ भाई।
आप मुस्लिम नहीं हैं तो आपके आपके नाम के पीछे ही तान तान लगा है, आप मुस्लिम का नाम लेकर घूम रहे हैं।
मैं तो एक हिंदुस्तानी हूँ। मैं तो ये आपको किसने कह दिया कि जिसके पीछे तान लग जाए वो?
जहां तक हिंदू हिंद नाम का देख रहा हूँ, ये सब भी ईरानी नाम है, फारसी नाम है ये तो।
हम्म हम्म, वो हिंदू नहीं था, वो सिंधु बोलते थे।
शब्दावली भी इसकी फारसी और उर्दू लग रही है।
हाँ तो क्या हो गया, जो हमारा देश है उसके तो बहुत नाम है, आर्यवर्त भी बोलते हैं, भारत भी बोलते हैं, इंडिया भी बोलते हैं।
अच्छा, तो आप मतलब ईरान ईरान वगैरह के हैं?
अरे, मैंने आपको इतने नाम बता दिए।
इंडिया भी बोलते हैं, हाँ। इंडी नहीं, इंडिया इंडिया नहीं बोलते, India Bharat, that is Bharat, Bharat that is India, ये तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है।
हाँ हाँ, भारत भी बोलते आर्य, अच्छा चलिए।
हि- नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हिंदुस्तान को भारत तो नहीं बोलते हैं, भारत को इंडिया जरूर बोलते हैं, इंडिया को भारत जरूर बोलते हैं।
क्यों नहीं बोलते क्या हिंद?
ये हिंदुस्तान तो हम पहली बार नाम सुन रहे हैं।
भाई हिंदुस्तान पहली बार नाम सुना है तो कोई बात नहीं, अपनी अ, जो उसको
पहली बार हम नाम सुन रहे हैं भाई साहब, आपसे ही सुन रहे हैं कि भाई हिंदुस्तान। ऐसा मुझे तो लगा कि आप किसी कोई ये कोई देश होगा, मुस्लिम मुस्लिम देश होगा कहीं पे।
आप हो सकता है आप आप मंगल से आए हो। हो सकता है, आपको क्या पता भाई हिंदुस्तान कौन सा देश है।
नहीं, मंगल से तो आप आए हुए लग रहे हैं ना, आप तो सीधे ईरान से आए हुए लग रहे हैं।
मैंने आपको चार नाम बता दिए उसमें से।
क्योंकि ये जो नाम है हिंदू, हिंदू जो नाम है ये तो भारत में कहीं पाया नहीं गया है।
हम्म हम्म।
ईश्वर मानते हैं?
भारत में कहीं नहीं पाया जाता। हम्म।
ईश्वर मानते हैं?
बिल, हाँ बिल्कुल मानता हूँ, ईश्वर क्यों नहीं मानता।
ईश्वर, हाँ देखिए, ये ईश्वर भी मानते हैं।
हाँ हाँ, सभी ईश्वर को मानता हूँ।
कौन से देश वाला ईश्वर मानते हैं?
अलग अलग देशों का अलग अलग ईश्वर होता है क्या?
मतलब कौन से? अब बिल्कुल अलग अलग ही होता है।
एक ही है परमात्मा, ईश्वर सब एक ही है भाई।
एक एक है।
एक ही है?
हाँ हाँ
अरब वाला, allah वाला allah वाला मानते हैं?
हाँ, कोई भी, सब ईश्वर एक ही है, वो सुप्रीम पावर तो एक ही है।
वो एक ही है ना? सब एक ही है ना?
हाँ, या अलग हो सकता है, आपके नजरिए से अलग हो सकता है क्या?
सब एक ही है ना? नहीं, मैं पूछ रहा हूँ सब सब एक ही है ना?
सब एक है, लोगों ने बांट दिया।
अच्छा जी। अच्छा लोगों ने बाँट दिया है। तो ईश्वर क्या वो गूँगा बहरा है क्या?
बिल्कुल। जैसे आप लोग
वो कुछ कर नहीं पाता है क्या वो? मतलब जैसे एक होता है ना बाप होता है, तो बाप के जो बेटे होते हैं, 4-5 बेटे होते हैं, सुन लीजिए, एक बाप है तो उसके 4-5 बेटे हैं, तो बेटा क्या किए कि अपने मन मुताबिक घर-द्वार बाँट लिए, इधर-उधर कुछ-कुछ बाप का सामान बाँट लिया।
क्या नहीं करा, क्या नहीं किया।
बाप बेचारा लाचार है, बूढ़ा है, कुछ कर ही नहीं पा रहा है। वहीं से बैठा हुआ है, बुदका हुआ है, लड़के मनमर्ज़ी कर रहे हैं।
हम्म,
तब तो वो बाप बेकार है ना, बूढ़ा है, कुछ कर ही नहीं पा रहा है या हो सकता है बाप मर-उर गया हो, खत्म हो गया हो, कुछ नहीं कर पा रहा है।
बिल्कुल। हाँ, तो ये भौतिक जगत है, यहाँ पे यही चीज होगी।
तो आपका ईश्वर भी ऐसा ही है क्या? वो कुछ कर नहीं पाता है क्या वो? कि सारे जो लोग खुद से बाँट लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं, अपनी-अपनी किताबें लेके परोस देते हैं और वो जो है ऊपर से बैठा हुआ बुर्बक की तरह, बेवकूफ़ की तरह देखते रहता है, कुछ कर ही नहीं पाता। ऐसा है क्या ईश्वर आपका?
नहीं, कर करने के टाइम पे कर, कर भी देता है ना, पलट भी देता है, उल्टा भी कर देता है, ऐसे ऐसा किसने का, कै, कैसे नहीं कर
कहाँ कर देता है कहाँ कर देता है कहाँ कर देता है? इतनी सारी किताबें तो घूम रही हैं, आज तक तो आया नहीं बताने के लिए कि कौन-सी उसकी किताब है। इतने तरह के तो लोग मैं देख रहा हूँ कि रोज़ दंगे-फ़साद हो रहे हैं, एक बार भी तो आया नहीं कि कौन-सा वाला सही है।
वो हम्म,
भई कोई जो है कोई क्या कर रहा है?
नहीं तो वो ईश्वर कर रहा है, वो तो इंसान कर रहे हैं ना, वो परमात्मा या ईश्वर कर रहा है क्या दंगे?
हाँ, तो इसका मतलब कि वो इसका मतलब कि आपका ईश्वर जो है वो तो सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। वो तो कुछ कर ही नहीं पा रहा फिर, इंसान तो उससे ज़्यादा कर ले रहा है, दंगे भी कर ले रहा है, किताबें लिख रहा है, कंट्रोल भी लोगों को कर रहा है, मार-काट भी रहा है।
हर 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 चीज की, सुनिए, हर चीज की एक लिमिट होती है, जब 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 वो लिमिट क्रॉस हुई है तो ईश्वर ने सबको उल्टा भी पटका है।
अ, ईश्वर तो वो भी कुछ नहीं कर पा रहा है। आपका ईश्वर तो कुछ भी नहीं कर रहा है। अच्छा क्रॉस हुई है। ये कैसे आपको कैसे पता है कि अ, उसकी क्या लिमिट है?
हाँ। हाँ, वो मुझे क्या पता, वो किसी को भी नहीं पता। जब जब क्रॉस हुई है तब तक।
हाँ, तो किसी को नहीं पता तो आप क्लेम ठोके जा रहे हैं, क्लेम पर क्लेम ठोके जा रहे हैं।
हाँ,
भई आपको उसका कुछ पता नहीं है। अच्छा किस रंग का है आपका ईश्वर? कलर गोरा है, काला है?
ईश्वर का कोई कोई रूप रंग, कोई आकार, कोई प्रकार कुछ नहीं है।
अच्छा वेट कितना है? वेट वेट वज़न कितना है उसका?
कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं है।
वज़न भी नहीं है उसका?
हम्म।
बताइए, आपके ईश्वर का ना वज़न है, ना कलर है। अच्छा कितने आँख, नाक, कान हैं, मुँह है?
<laughs> अरे भाई, जिसका जिसका रूप रंग आंख नाक कान क्या होते हैं? कोई कोई शक्ति है, कोई प्राकृतिक शक्ति है।
अ, भई होगा ना, आप बोल रहे हैं कि वो सब देखता है, सब चीज़ जानता है, वो कुछ करता भी है, उसको कुछ पता भी चलता है, इसका मतलब कि उसको सेंस भी होगा।
हाँ। जब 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 सूर्य का सूर्य का प्रकाश जब आप पे पड़ता है, सुनिए, जब सूर्य का प्रकाश जब आप पे पड़ता है तो वो तपत लगती है, तो वो आपको फील होती है ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। क्या लगती है?
तपत, जो ताप लगता है, तो वो आपको तो वो आपको फील होता है ना।
अरे तो तपत लगती अ, वो तो वो तो आप मैं कह रहा हूँ कि बिजली अ, हाँ, तो बिजली छुइए ना वो भी आपको फ़ील हो जाएगा।
हम्म, हाँ हाँ। तो जो भी ऊर्जा, सुनिए, अब सुनिए मेरी बात, जो भी ऊर्जा इस सं, संसार में जितने भी प्रकार की ऊर्जा है, ऊर्जा जो आपके शरीर में भी एक ऊर्जा है, जब आप आपके शरीर के अंदर जो ऊर्जा, वो सब परमात्मा की ही then है, बिना उसकी मर्जी के कुछ नहीं हो सकता।
बिजली छुइए ना आपको फ़ील हो जाएगा। हुँ। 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 किसकी देन है? किस अच्छा, उसकी मर्ज़ी के कुछ नहीं हो सकता।
परमात्मा की नहीं हो
तो साथियों सुना आपने? इन्होंने अभी एक सेंटेंस कहा है कि उसकी मर्ज़ी से, परमात्मा की मर्ज़ी से कुछ भी नहीं हो सकता। आप लोगों को निर्भया कांड याद होगा, वो परमात्मा की मर्ज़ी थी।
हम्म, हम्म,
चलती बस में गैंगरेप हो रहा था। आज भी डेली भारत में हर दिन रेप से बिना नहीं कोई देश शहर गुजरता। और पूरी दुनिया में इतने रेप होते हैं, सब ये परमात्मा की मर्ज़ी है।
तो आप ए, रेप सुनिए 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 सुनिए, जो रेप आप हो रहे हैं उसके लिए आप परमात्मा को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं।
अरे सुन लीजिए भाई साहब, अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, मेरी भी सुन लीजिए। अरे सुन लीजिए। अब आप ही तो कह रहे हैं, आप ही कह रहे हैं, मैं थोड़े कह रहा हूँ।
मतलब
इन्होंने एक सेंटेंस कहा कि यहाँ पे जो भी चीज़ होती है, ऊर्जा बता रहे थे, ऊर्जा बताते-बताते पहुँच गए कि इस जो भी कुछ होता है परमात्मा की मर्ज़ी के बिना होता ही नहीं है। जब मैंने एग्ज़ाम्पल दे दिया कि रोज़ इतने बलात्कार हो रहे हैं, इतने यौन शोषण हो रहे हैं, इतने भ्रष्टाचार हो रहे हैं, इतने निर्दोषों को मारा जा रहा है, इतने सारे लोग जो हैं क्राइम में फँस रहे हैं, तो इसका भी ज़िम्मेदार इसका मतलब वो है क्योंकि उसकी मर्ज़ी के बिना तो कुछ होता ही नहीं है। तो तुरंत ही भाग गए हैं। अब रोना रोने लगे कि आप केवल रेप की बात कर रहे हैं, केवल अरे भैया तो जब कोई भी एक पत्ता भी ईश्वर के मर्ज़ी के बिना नहीं हिल रहा, तो रेप उसकी मर्ज़ी के बिना कैसे हो जा रहा है? उसके मर्ज़ी के बिना इसका मतलब कि ईश्वर को बड़ा मज़ा आ रहा है रेप देखने में। वो तो सब देखता है ना, वही चोखा लेखा भी देखता है, उसको सज़ा भी तो देनी है, ऊपर वाली भी तो सज़ा देता है। हैं जी भाई साहब? आपका ईश्वर क्या करता है उसके बाद से? इंसान जब ये सब कर्म करता है, सज़ा वगैरह भी देता है क्या वो?
तो नहीं मिली क्या सजा? सच, हाँ बिल्कुल मिलती नहीं है क्या सजा?
हैं जी? स सज़ा देता है, कहाँ पे देता है?
मिलती नहीं है क्या सजा?
आसमान में या यहीं पे ज़मीन पे ही?
निर्भया वालों को सजा नहीं मिली क्या? निर्भया वालों को सजा नहीं मिली क्या?
किसको सज़ा मिली है?
सजा नहीं मिली क्या?
सज़ा मिल गई थी? अच्छा सज़ा मिल गई थी।
हाँ।
और निर्भया को क्या सज़ा मिली थी? फल क्या मिला था उसको?
हम्म
निर्भया को क्या मिला था?
जब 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 इंसानी रूप में जो इस प्रकार के जो ये राक्षस होते हैं तो भगवान समय समय पे आते हैं।
हुँ। हुँ। भ- नहीं, नहीं, मैं जो पूछा हूँ जो मैं पूछा हूँ उसका जवाब दीजिए ना। मैं जो पूछा हूँ उसका जवाब दीजिए ना। निर्भया का जिन्होंने रेप किया उनको तो आपने बोल दिया कि सज़ा मिल गई।
हाँ।
एक तो उसमें माइनर था, उसको तो सरकार ने बाकायदे अ, टेलर मशीन का वो कपड़ा सिलने का मशीन भी खरीद के दिया 3 साल बाद रिहा करके, कि लो बेटा कपड़ा सिल दो, उसका नाम तक उजागर नहीं किया गया कि कौन मुस्लिम लड़का था।
हम्म, हम्म, हाँ हाँ हाँ। हाँ तो वेट कीजिए ना। हाँ हाँ, सब कुछ पता है मुझे।
तो आप ये हाँ, तो मेरा सवाल मेरा सवाल ये है कि वो जो लड़की थी, उसको क्या मिला फिर?
सुनिए इस
वो तो मर गई, उसका क्या गुनाह था? जिसने किया, जिसने कुकर्म किया उसको तो आपने सज़ा दे दिया, लेकिन जो भुक्तभोगी है, जो मर गया, जो एक अपनी अच्छी ज़िंदगी गुज़ार सकता था, अपनी पूरी ज़िंदगी गुज़ार सकता था, उसको क्या मिला?
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
सवाल तो ये है यहाँ पे। और उसको भी जो सज़ा मिला वो आपका भगवान नहीं दिया, वो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन सिस्टम दिया। इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन सिस्टम ने डिले किया, करते-करते दिया और उसमें से एक को तो इन्होंने 3 साल जुवेनाइल में रख के और उसको आज़ाद भी कर दिया। ये है आप बोल रहे हैं कि सज़ा मिल गया सज़ा मिल गया।
हाँ हाँ तो मुझे, अरे तो उसका भी सजा मिलेगा, आप ये थोड़ी ना कह सकते कि ये, ये तो विधान है।
हैं जी? अच्छा मिलेगा। आप ये कह रहे हैं कि आप ये मिलेगा, अभी सज़ा मिलेगा और निर्भया को क्या मिलेगा?
आ, आ, आप कैसे कह सकते कि नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा?
निर्भया को क्या मिला?
निर्भया का बताइए ज़रा उसको क्या मिला?
अब हमें क्या पता निर्भया को क्या मिला। निर्भया निर्भया जो है, सुनिए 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 सुन अरे सुनिए तो सही पहले बात।
हाँ, तो फिर क्यों आप झूठी बात कर रहे हैं? क्यों झूठी बात आप कर रहे हैं? आप बोल रहे हैं सज़ा मिल गया। भाई कॉन्स्टिट्यूशन इतने भारत में इतने सारे रेप हो रहे हैं, मैं बता रहा हूँ आपको अरे रुक जाएँ भाई साहब।
अगर किसी के साथ किसी के साथ गलत होता है।
भारत में आज भी आप सर्वे रिपोर्ट पढ़ लीजिए, जितने रेप होते हैं उसमें 95% अपराधी छूट जाते हैं। या तो किसी दूसरे तरह से पैसे-वैसे घूस खिला के या मामला को वीक करा के या दूसरे पक्ष को मार के या समझौता करवा के कुछ करा के हट जाते हैं, सिर्फ़ 5% को ही सज़ा पहुँच पाती है। और बहुत सारे के तो केस ही नहीं पहुँच पाते हैं, ये सारे ऐसे घूमते रहते हैं। आप कह रहे हैं सज़ा मिल जाती है, सज़ा मिल गया, सज़ा मिल गया। अरे भाई निर्भया केस को इतना हाइलाइटेड था और उसमें के जितने भी जो पाँचों अपराधी थे, वो किसी हाई प्रोफ़ाइल घर के नहीं थे। तो उस पर बड़ी आसानी से शिकंजा कस लिया गया। जबकि ऐसा भी देखा गया है कि जिन घरों के हाई प्रोफ़ाइल लड़के जो हैं, वो जब रेप-वेप करते हैं, उनके मामलों को बड़ा आसानी से दबा दिया जाता है। ऐसे बहुत सारे दबंग जब करते हैं, उनके मामलों को उस समय आपका भगवान ईश्वर क्या कर रहा होता है? और एक ख़ास बात, चलो उसने रेप किया, उसको उसने सज़ा दे दिया। यहाँ पे सवाल उस लड़की का है कि उस लड़की ने क्या गुनाह था? उसको स भगवान क्या दे रहा है बदले में? उसको तो प्रताड़ित किया गया, उसकी मौत भी हो जाती है, कभी उसको पूरी ज़िंदगी जहालत बन के गुज़ारना पड़ता है, लोग उस पर ताने मारते हैं जबकि उसकी कोई गलती नहीं होती। तब आपका ईश्वर क्या कर रहा होता है? ये सवाल का जवाब दीजिए। बोलें। अपनी माइक अनम्यूट करके बोलिए, एक्स हिंदुस्तानी।
अरे बोल रहा हूँ भाई, सुनाई नहीं दे रहा आपको?
हाँ, बोलें। हाँ, ये सुनाई दे रहा है, बोलिए ना आप।
हाँ जी जी जी, मैं कह रहा हूँ कि जब भी कुछ गलत होता है या कोई अत्याचार होता है तो सजा तो उसकी मुकर्रर हो गई, सजा तो उसको मिलनी है। अब वो कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, ये तो भाई भगवान जानता है। ठीक है ना। अब आप उसको अपने अपने भौतिक नजरिए से देखें।
भगवान जानता है। अच्छा बिजली छुए हैं कभी? बि- कभी आप पागलखाने गए हैं?
मेरे को तो नहीं लगता, लेकिन मेरे को आपकी बातों से लगता है शायद आप वहीं से आ रहे हैं सीधा, या हो सकता है स्ट्रीम भी वहीं से कर रहे हो।
हाँ। अब मैं आप आप जैसे लोगों को जब पहुँचा के आता हूँ पहुँचा के आता हूँ तो देखते रहता हूँ ना वहाँ पे।
ऐसा लगता है मुझे आपकी बातों से। <laughs> पहुँचा।
तो मैं बता देता हूँ आपको अब हो सकता है आपको जाने की ज़रूरत पड़ जाए, तो आपको पहले थोड़ा प्री एक्सपीरियंस बता देता हूँ आपको। आप जैसे लोग जब जाएँगे ना, तो आपने कहा ना कि वो भगवान जानता है, लेकिन जब आप पागलखाने में जाएँगे, तो जो पागलखाना का डॉक्टर होगा, आपको जब वो जो बिजली के झटके मारेगा, बिजली के झटके, तो तुरंत ही उसका एक्शन आ जाता है, तुरंत एक्शन आता है उसपे। आप बोल रहे हैं कि ईश्वर तय करेगा, कब देगा, कब नहीं देगा। मतलब मुँह खोल दिए, शब्द गपोड़ दिए, हो गया अब ईश्वर, हो गया ईश्वर का विधान। ऐसे नहीं होता, उससे तो बेहतर बिजली है। एक बार छू के देखिए तुरंत रिस्पॉन्स देगा वो।
भाई तेरे बार बार म्यूट करना है तो फिर बात ही मत करो।
वेट नहीं करेगा वो।
म्यूट करना है तो बात ही मत करो।
हम हाँ, भगा देते हैं फिर।
भाई यहाँ पे इनको ऐसा तो है नहीं कि इनको बोलने का मौका नहीं दिया गया, फिर भी रोना शुरू कर दिए। दो शब्द मैं बोलने के लिए इनको बोला कि थोड़ा रुक जाइए, मैं बोल रहा हूँ, तो म्यूट कर रहे हैं, म्यूट कर रहे हैं, भागिए। फिर मैं ऐसे बंदों को ज़्यादा, जब आपके पास जवाब नहीं है, जब आपके पास नहीं जवाब है, आपके पास इस बात का भी जवाब नहीं था कि आप हिंदू और हिंदुस्तानी कैसे ईश्वर मानते हैं, और इनके पास जो है, इनके धर्म ग्रंथ में कहीं हिंदू शब्द नहीं आया, फिर भी अपने को हिंदुस्तानी बताने चले हैं, उसका सबूत इनके पास नहीं था। फिर इन्होंने क्या एक गाथा गाई कि ईश्वर जो है वो उसके बिना कोई मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता। अब इन्होंने एक बार सेंटेंस बोल दिया, अब उसके जस्टिफिकेशन देने में लास्ट में फिर मुंह ऊपर करके अपने ऊपर थूक भी लिया, ये कह के कि अब उसकी सजा कब देगा, कैसे देगा, वो ईश्वर और भगवान जानता है। अरे भाई, दोनों में से कोई एक ही बात सही होगी। अगर ईश्वर के मर्जी से वो हुआ है तो उसमें सजा देने की क्या जरूरत है, यानी कि ईश्वर की उसमें पूर्ण मर्जी है। जब उसकी पूर्ण मर्जी है तो सजा किस बात की देगा। यहाँ पे भी जब बच्चा जन्म लेता है तो जन्म लेने के बाद से समय समय पर उसको पोलियो पिला दिया जाता है, वेट थोड़े किया जाता है कि भाई उसको चेचक हो जाएगा, उसके बाद से प्राचीन काल की तरह जब पोलियो हो जाएगा, पैर टेढ़े मेढ़े हो जाएंगे, तो पिछले जन्म की वो बातें याद दिलाई जाएंगी, पिछला जन्म में कुछ किया होगा तो भगवान सजा दिए हैं। अब पोलियो की खुराक आ गई है, पोलियो पिला दिया, स्वस्थ पैदा हो गया, इंतजार थोड़े किया जा रहा है कि अपंग पैदा हो जाएगा उसके बाद से पिलाएंगे या कह देंगे ईश्वर की वो है, हैं ईश्वर ये करेगा वो करेगा। अरे भाई, ये साइंस का कर्तव्य है, ये लोगों की अपनी सिविलाइजेशन है, ये डेमोक्रेसी है। जो अंग्रेज आ गए, मुगलों ने भी एक तरह से अपना एक वो बना रखा था राजसी तंत्र, जिसमें वो सजा वगैरह देते थे। बौद्धों ने भी बना रखा था, सम्राट अशोक के शासन वगैरह में भी न्याय प्रणाली बहुत स्ट्रांग थी। डेमोक्रेसी है, ये ब्राह्मण की तरह थोड़े है कि वेद सुन लेगा तो उसके कान में शीशा पिघला के डाल देंगे और उसका जीभ काट लेंगे, हैं, ऐसे फैसले होते हैं। चले हैं बताने की भगवान के बिना पत्ता ही नहीं हिलता है।